Term 1 Exams को लेकर के दो बड़े बड़े अपडेट्स निकल करके आ गए हैं। अब से कुछ देर पहले, अब से कुछ देर पहले सीबीएसई के एग्जामिनेशन कंट्रोलर डॉक्टर संयम भारद्वाज ने ये दो बड़े अपडेट्स दिए हैं। तो इन दोनों अपडेट्स का जो इंपॉर्टेंस है Term 1 Exams को लेकर के, ये बहुत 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 ज्यादा है गाइस। सो प्लीज वीडियो के अंदर रहना है, स्किप नहीं करना है। पहली बार हमारे चैनल में आए तो do subscribe the channel and yes, like share comment जरूर करना है। गाइस यहां पे हम आपको लगातार अपडेट दे रहे हैं कि Term 1 Exams में क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ हो सकता है। एक्सपर्ट्स की पूरी टीम हमारे साथ में काम कर रही है जो आपको गाइड कर रही है एज ए रिस्पॉन्सिबल चैनल और एज ए रिस्पॉन्सिबल टीचर। आपके लिए हमारी टीम जो कुछ कर सकती है वो सारा कुछ कर रही है। गाइज आप लोगों के लिए पहली बार एक यूनिक एक्सपीरियंस होने वाला है Term 1 Exam में OMR sheet का, ये आपको मालूम है। और इसके ऊपर में हमने आपको एक डेडिकेटेड वीडियो दिया हुआ है OMR वीडियो के OMR sheet को कैसे आप फिल करेंगे करेक्टली, ये आपको मैंने बताया हुआ है। तो उस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो उसे देख लीजिएगा। वीडियो का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है और कमेंट सेक्शन में टॉप पहला कमेंट जो है उसके अंदर में आपको मिल जाएगा, जरूर देखिएगा। अब गाइज यहां पे देखिए, डॉक्टर संयम भारद्वाज ने टाइम्स ऑफ इंडिया के रिपोर्टर के साथ में बात करते हुए ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स दिए हैं, उसको ध्यान से सुनिएगा। पहला बात इन्होंने कहा है कि भाई OMR sheet जो है, जो आप लोग यूज करने वाले हो, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स का मिस्टेक हो रहा था। ऐसा क्यों हो रहा था मैं आपको बता देता हूं। कई स्कूलों ने, सीबीएसई से एफिलिएटेड कई स्कूलों ने क्या किया था, अपने अपने स्कूल्स में जो नॉर्मल वो टेस्ट ले रहे हैं या प्री बोर्ड्स ले रहे हैं, स्टूडेंट्स को प्रैक्टिस हो, इसके लिए OMR sheet की व्यवस्था उन्होंने की थी। वहां से ये गलती पकड़ करके आया कि OMR sheet जो है वो इवन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जो स्टूडेंट्स कैंडिडेट्स एग्जाम लिखने जाते हैं उन, उनसे गलती हो जाती है, टाइम टेकन होता है, टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो सीबीएसई के जो बच्चे हैं, अभी कम उम्र के हैं, 10 क्लास टेंथ और ट्वेल्थ वाले बच्चे, उनको भी दिक्कत हो सकता है। तो यहां पे एक रिलैक्सेशन मिला है आप सभी क्लास 10 12 स्टूडेंट्स को। क्या मिला है? पहला कि अभी तक आपको मालूम था चार ऑप्शन आपको मिलने वाला है, ए बी सी डी। और अक्सर एक स्टूडेंट, बहुत सारे स्टूडेंट मुझसे पूछ रहे थे, आज सुबह भी एक स्टूडेंट ने मुझसे पूछा था लाइव सेशन के दौरान कि सर अगर मेरा ऑप्शन गलत हो जाए तो हम उसके लिए क्या कुछ कर सकते हैं। और कोइंसिडेंस देखिए, अब से कुछ देर पहले डॉक्टर संयम भारद्वाज तक यूं कह लीजिए कि आप लोगों की बात पहुंच गई, हम लोग सही ढंग से पहुंचा पाए कि एक नया इसमें एक व्यवस्था की गई है, वो है कि एक एक्स्ट्रा ब्लैंक स्पेस आपको मिलेगा, एक एक्स्ट्रा सर्कल मिलेगा जो आपका तब काम आएगा जब आप अपना आंसर आपने गलत कर दिया। मतलब मैं आपको एग्जांपल से समझा दे रहा हूं। सपोज कोई क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व, ट्वेल्व का नंबर हो, आंसर होना चाहिए था सी, आपने गलती से भर दिया बी, आपने उसको सर्कल भी कर दिया। अब सर्कल करने के बाद में जब आप रिवाइज कर रहे थे आखिरी बचे हुए मिनटों में या सर्कल करने के तुरंत बाद में भी आपको लगा अरे यार ये तो मैंने गलत कर दिया, ये बी आंसर नहीं होकर के सी होना चाहिए था। तो अभी तक क्या होता, अगर ये नॉर्मल कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता तो आपका ये नंबर खत्म था।
ठीक है, ये तो आपका कट जाता। लेकिन सीबीएसई ने एक व्यवस्था की है, आप लोगों को रिलीफ दिया है कि अगर आपने गलत आंसर कर दिया है तो उसे हल्का सा क्रॉस कर दीजिए और जो एक एक्स्ट्रा बबल दिया है वहां पर आपको उसे मार्क करना होगा अपना करेक्ट आंसर को। अब यहां पे एक बड़ा बात आ गया कि अभी क्या हो रहा था, ये किस शीट में आप काम कर रहे हो, गौर करो, आप लोग काम कर रहे हो OMR शीट में, यानी कि ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन ये है आपका, जिसको कि रीडर ऑप्टिकल जो मार्क रीडर जो होता है उसके द्वारा इसे रीड किया जाता है। तो ऑब्वियस सी बात है, यहां पे जहां पे आप सर्कल कर रहे थे, ब्लैंक स्पेस को घेर रहे थे, अब आप कोई नंबर लिख रहे हो, कोई डिजिट लिख रहे हो, अल्फाबेट लिख रहे हो, आप लिख रहे हो कि भाई मान लीजिए सी ऑप्शन आपका करेक्ट था तो आपने वहां सी लिख दिया, तो नेचुरल सी बात थी कि कॉपी चेकिंग यहां पे फिर तो ऑप्टिकल रीडर के थ्रू से सिर्फ नहीं हो सकता था। तो बहुत सारे लोग अभी तक शायद सुनने के बाद में ऐसा सोच रहे होंगे कि यार इसका मतलब टीचर कॉपी चेकिंग करेगा, बिल्कुल भी नहीं। सीबीएसई ने इसी चीज के लिए एक बड़ा चीज को इंट्रोड्यूस किया है। सीबीएसई आपके कॉपी चेकिंग के लिए दो टेक्निक्स को, दो टेक्नोलॉजीज को यूज करने जा रही है। एक है आईसीआर, दूसरा है OMR. आईसीआर क्या है? आईसीआर है आपका इंटेलिजेंट कैरेक्टर रिकॉग्निशन, यानी कि आप वन टू थ्री में आंसर लिखिएगा उस एक्स्ट्रा वाला स्पेस में या एबीसीडी में, तो वो उसको रीड करेगा। और जहां पर आप बबल्स में आप खुद घेरा दे करके काला ब्लैक स्पेस को आप घेर करके लिखोगे, वो आपका OMR के टेक्नोलॉजी से उसे रीड किया जाएगा। समझ गए? तो यहां पे गाइस मतलब आपका आंसर ज्यादा सही निकल जाए, इसके लिए सीबीएसई ने एक कोशिश की, जिसके लिए मैं उनको thanks बोलूंगा आप सबके तरफ से और अपने तरफ से भी। सेकंड चीज यहां पे एक और चीज है कि पेंसिल का तो यूज नहीं कर सकते, खुद एग्जामिनेशन कंट्रोलर ने बोल दिया डॉक्टर संयम भारद्वाज ने कि no use of pencil, only ball pen. आप सिर्फ और सिर्फ बॉल पेन यूज कर सकते हैं अपने Term-1 Exams में, ठीक है। एक सेकंड अपडेट, जो मेजर अपडेट अभी आपको मुझे देना है, पिछले चार पांच दिनों से हमने ये आपको यूट्यूब पे सबसे पहले बताया कि प्रैक्टिकल एग्जाम्स को लेकर के सीरियस हो जाइए, because CBSE ने साफ-साफ ये अंदर का चीज निकल करके आया था कि Practical Exam जो है वो किए जा रहे हैं। टर्म वन और टर्म टू दोनों में प्रैक्टिकल एग्जाम्स कंडक्ट होंगे। अब सवाल ये उठ रहा था कि टर्म वन का Practical Exam कैसे होगा, क्या एक्सटर्नल्स आएंगे या, अ, किस तरह से लिया जाएगा। तो डॉक्टर संयम भारद्वाज ने इस बात में इस बारे में बताया है कि Practical Exam जो है वो स्कूल वाले Term-1 Exam में खुद से लेंगे, ठीक है। लेकिन सबको पता है कि आमतौर पे ऐसे में क्या होता है ना कि मार्क्स का जो गलत अलॉटमेंट है वो हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन दिया है कि एक्चुअल मार्क्स जो है वो स्कूल्स दे बच्चों को, ना कि मार्क्स में हेरफेर कर दिया जाए। और इसी के साथ में डॉक्टर संयम भारद्वाज ने यह भी जोड़ दिया कि टर्म टू का जो प्रैक्टिकल है वो सीबीएसई लेगी, यानी कि एक्सटर्नल्स आपके पास आएंगे।
ठीक है। <coughs> अब एग्जाम डेट्स के बारे में मैं आपको एक बात बता दूं जो उनके इंटरव्यू से निकल करके आया कि एग्जाम डेट्स या एग्जाम का शेड्यूल या एग्जाम का गाइडलाइंस, जिसका कि तमाम एफिलिएटेड स्कूल्स या हम लोग भी वेट कर रहे हैं, आप लोग भी वेट कर रहे हो, वो अभी 4 से 5 दिन में आएगा। यानी कि बहुत कम चांसेस है जो सीबीएसई ने पहले कहा था 10 अक्टूबर को आएगा, हो सकता है 10 अक्टूबर को आ जाए, लेकिन मुझे आज ऐसा लगा शायद 1-2 दिन आगे जा सकता है। क्यों जा सकता है? क्योंकि उन्होंने खुद मेंशन किया कि लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स जो तमाम देश भर के स्कूलों से मांगा गया था उसका फाइन के साथ में भरने का लास्ट डेट था 9 अक्टूबर। तो 9 अक्टूबर के बाद ही में हम फैसला लेंगे, ऐसा खुद सीबीएसई के एग्जामिनेशन कंट्रोलर डॉक्टर संयम भारद्वाज कह रहे हैं। यानी कि नोटिस जो है, नया सर्कुलर एग्जाम डेट शीट जो है वो आपका अगले 4 से 5 दिनों में आ सकता है। I will update you, ठीक है। और Term-1 Exam का उनके कहना था अभी तक कि सिनेरियो को देखा जाएगा, सिचुएशन को देखा जाएगा, उसके बाद ही में डिसाइड करेंगे। मतलब ऑनलाइन ऑफलाइन वाला मुद्दा अभी भी फंसा हुआ है पेंच में, अभी भी लटका हुआ है। वैसे उन्होंने कहा कि Term-1 Exam जो है वो स्कूलों में कंडक्ट किया जा सकता है, या अगर स्कूल अपने खुद के स्कूल में कोई व्यवस्था नहीं है तो नियर बाई स्कूल में भी स्कूल वाले, अ, Term-1 Exams की व्यवस्था कर सकते हैं। लेकिन गाइस जो हमने रेज किया, रेज किया है क्वेश्चन वो बिल्कुल जेन्युइन है कि अगर icse बोर्ड अपने ICSE, अ, आईएससी जो भी स्टूडेंट्स हैं, अगर class 10 12th वाले जो उनके स्टूडेंट्स हैं, ऑब्वियसली बात है, अगर उनके लिए वो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ऑप्शन ला सकते हैं तो सीबीएसई ऐसा क्यों नहीं कर सकती? कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ आप लोग क्या, आप लोग क्या चाहते हो। And yes, being a responsible teacher and being a एक रिस्पॉन्सिबल चैनल, हम आपको लगातार गाइड कर रहे हैं इन ईच एंड एवरीथिंग। तो आई डोंट थिंक सो कि आपको यहां वीडियो देखने के बाद में कहीं पर भी आपको विजिट करने की जरूरत है किसी भी दूसरे चैनल्स पे, खास तौर पे तब जबकि ऐसे समय पे बहुत सारे फेक न्यूज सर्कुलर्स वगैरह सब आ जाते हैं। जैसा कि अभी आप देख रहे होंगे, मैंने खुद आप लोगों को वार्न किया परसों नरसों कि Term-1 डेट शीट को लेकर के बहुत सारे फेक, अ, नोटिसेस आ गए, एग्जाम डेट शीट निकाल दिए गए, सोशल मीडिया पे इस वक्त फैला भी हुआ है, 21 अक्टूबर से एग्जाम हो रहा है, एक नोटिस के अकॉर्डिंग 4 नवंबर से एग्जाम शुरू हो रहा है, मतलब कुछ भी। So please I must say you कि प्लीज अगर आप पहली बार हमारे चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। एंड यस, क्लास 9 टू 12 के लिए मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, फ्री ऑफ कॉस्ट हर सेशन की तरह हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं important concept notes, important MCQs, everything that is also एक रुपया भी हम चार्ज नहीं कर रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। हर वीडियो को देखिए, उसके अंदर में लिंक आपको उसका पीडीएफ फॉर्म में नोट्स मिल जाएगा, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, एक रुपया भी नहीं देना है। इस बात पे एक लाइक बनता है यार, तो लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो जिस भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।